आप जब एग्जाम देने जाते हैं तो आपको कैसा लगता है? कभी-कभी जैसे आप बीपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं, BSSC का एग्जाम दे रहे हैं या एनटीपीसी का एग्जाम दे रहे हैं या जिस जिस भी किसी का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपको कैसा लगता है? प्रतियोगिता परीक्षा की यदि आप तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम देकर के निकलते हैं तो आपको लगता है कुछ ऐसे प्रश्न पूछे गए जो हमें पता भी नहीं था, कुछ ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जो कहाँ से पूछा गया ये पता भी नहीं चलता है। तो आज हम वैसे ही प्रश्नों का सीरीज लेकर के आए हैं, science के पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आए हैं। एकदम बेहतरीन अंदाज में आप देखेंगे पच्चीस प्रश्नों को, एक एक चीज़ों को देखेंगे, एक एक चीज़ों को एकदम एकदम क्लियरिफाई करके आपको पूरी तरीके से एक्सप्लेनेशन के साथ बताया जाएगा। पच्चीस प्रश्न है, लेकिन पच्चीस प्रश्नों में आपको सौ प्रश्न हल करने का हम एकदम बिल्कुल समझिए जो ताकत दे जाएंगे आपको, ठीक है। तो एकदम वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा, लाइक करने के साथ साथ आप लोग वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एकदम बेहतर बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, समझ लीजिए, ठीक है। चलिए सबसे पहले आप लोग एक बात और जान लीजिए कि कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला रहता है, आपको जो भी जहाँ भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट करिए, मैसेज करिए, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगेगा तो जरूर लाइक करना नहीं भूलिएगा, शेयर करना नहीं भूलिएगा। चलिए पहले प्रश्न से शुरुआत करते हैं, एक एक प्रश्नों को देखेंगे। रिंगलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में निम्नलिखित के घनत्व मापने में किया जाता है। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पर आ गया रिंगलमैन, रिंगलमैन स्केल है। अब यहाँ देखिए रिंगलमैन जो रिंगेलमैन रिंगेलमैन स्केल जो है इस ये किस चीज़ के घनत्व को मापने में किया जाता है। आप रिएक्टर स्केल सुने होइएगा, हो सकता है कि बहुत सारे लोग रिंगलमैन के बारे में जानते भी नहीं होंगे। रिंगलमैन स्केल जो होता है सर, ये आपको धुआं धुआं जो है ये आपका धुआं का घनत्व नापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, धुआं का घनत्व, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। रिएक्टर स्केल जो होता है पता है आपको क्या होता है, भूकंप की तीव्रता मापने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। कुछ और नई चीज़ है जिसको जान लीजिए, जैसे ओक्टा एक होता है, ठीक है, क्या होता है ओक्टा, ये बादल का प्रसार मापने का कार्य करता है, बादल का प्रसार मापता है इसको, ठीक है, प्रसार मापने का कार्य करता है। अब इसमें देखिए एक चीज और जान लीजिए, जो बादल का प्रसार का माप किया जाता है वो एक से लेकर के आठ तक की संख्याओं में होती है। अब एक से आठ में क्या होता है सर, जब जीरो होता है, जब जीरो वैल्यू आता है तो आकाश साफ माना जाता है, आकाश क्या माना जाता है, साफ रहेगा, ठीक है। और जब एक से चार तक माना जाता है तो ये माना जाता है कि आधे आकाश में बादल रहेगा, यानी आधा बादल रहेगा, आधा यानी आधा आधा मतलब हाफ बादल दिखेगा। और आठ से जब जैसे ही अधिक हो जाता है मान लीजिए, तो बिल्कुल पूर्ण आकाश पर बादल छाया रहेगा, ऐसा कहा जाता है, ठीक है, ये भी जान लीजिए आप। चलिए अगला देखिए एक चीज और जान लीजिए, जो देखिए ऐसे ऐसे प्रश्न बिल्कुल एकदम अनजान प्रश्न है। अब डेसिबल तो जानते होइएगा आप लोग बिल्कुल, डेसिबल क्या होता है सर, ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है, ध्वनि की तीव्रता तो मापी जाती है, लेकिन इसमें होता है क्या, जो साठ डेसिबल से लेकर के पचास पचासी डेसिबल तक जो है इसको मानक ध्वनि माना जाता है, मानक माना जाता है, ठीक है। लेकिन अगर पचासी से अधिक हो जाता है, पचासी डॉब्सन कहते हैं उसको, पचासी से अधिक हो जाता है तो क्या माना जाता है, उसको हानिकारक माना जाता है। ये भी ऑप्शन में कभी कभी आपको देखने को मिलते हैं, साठ से पचासी तक आपका हो गया मानक, और पचासी से अधिक जो हो गया वो क्या हो गया, एकदम हानिकारक हो जाता है। अब देखिए एक, एक और जान लीजिए, ये डेसिबल हो गया आपका। आप डॉब्सन जान लीजिए, जो डॉब्सन क्या होता है सर, डॉब्सन, ठीक है, डॉब्सन की अगर बात कर लेते हैं तो डॉब्सन होता है ये ओजोन की परत मापता है, ओजोन का परत की मोटाई मापती है, ओजोन की परत की मोटाई मापती है। अब एक डॉब्सन की अगर बात कर लेंगे, एक डॉब्सन की डी और बी लिखिए, ठीक है, एक डॉब्सन की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो दशमलव छः नौ, दो दशमलव छः नौ गुने दस के पावर बीस ओजोन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, इतना होता है, ठीक है। इसे भी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो ये सब सारे चीज़ें जो है आपको एकदम बिल्कुल ध्यान रखने हैं। आइए पढ़ते हैं दूसरे प्रश्न को। दूसरा प्रश्न एकदम देखिए, बीपीएससी के टर्म के आधार पर जैसे प्रश्न है उसका कहता है निम्नलिखित में पर विचार कीजिए। आपके पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं। नंबर एक कहता है कार्बन मोनोऑक्साइड है, मीथेन है, ओजोन है और सल्फर डाइऑक्साइड है। इसमें कहता है क्या होगा, आगे यहाँ पर देखिए कहता है फसल, फसल जैव मात्रा के अवशेषों के दहन के कारण, ठीक है, कारण वायुमंडल में उपयुक्त में से कौन सा निर्मुक्त होता है, कौन निर्मुक्त होता है वायुमंडल में, ये पू-, ये पूछा जा रहा है। क्या सिर्फ कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, यानी केवल जो है सो एक और दो कार्बन मोनोऑक्साइड और मीथेन होता है, दो तीन और चार यानी मीथेन ओजोन और सल्फर होता है, या केवल एक चार होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और सल्फर होता है, या एक तीन होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और ओजोन होता है, इसमें कौन सा होगा। तो अगर बात करेंगे इसमें तो देखिए जब आपको, अ, यहाँ जैव मात्रा, फसल जैव मात्रा के अवशेष का दहन करते हैं तो इसमें आपको सारे के सारे कार्बन मोनोऑक्साइड भी, मीथेन भी, ओजोन भी, सल्फर डाइऑक्साइड भी, चारों होता है। यानी आपका आंसर एक दो तीन चार होना चाहिए था, जो कि इसमें नहीं दिया गया, यानी आप आंसर ई के साथ जाएंगे। आपका आंसर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, एक से अधिक हो जाएगा, ठीक है। इसमें सभी के सभी आपके ऑप्शन में आ जाएंगे, एक दो तीन चार हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, इसे ध्यान रखेंगे। अब एक चीज़ और जान लीजिए, देखिए प्राथमिक प्रदूषक के रूप में जो होता है, प्राथमिक प्रदूषक किसको माना जाता है, जो कार्बन मोनोऑक्साइड आपका है, सीओ है, सीओ ये ये हो जाता है, उसके बाद सीओ टू कार्बन डाइऑक्साइड है, और डीडीटी जो होता है, डीडीटी होता है, इन तीन को, को माना जाता है प्राथमिक प्रदूषक के रूप में। द्वितीय प्रदूषक में हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, ओ थ्री होता है, ये सब द्वितीय प्रदूषक के रूप में आ जाता है, ठीक है। मूल रूप से अगर कहें राष्ट्रीय वायु की गुणवत्ता का सूचकांक जो होता है उसमें आठ प्रदूषक को शामिल किया गया है, ठीक है। आठ प्रदूषक को, जिसमें सीसा, अमोनिया, ओजोन, कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड, ये सारे के सारे आ जाते हैं, ठीक है। तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ते तीसरे प्रश्न को देखेंगे, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए फटाफट। आइए अगला क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या कहता है, देखिए कभी कभी क्या होता है, अधिक मतलब कभी कभी क्या होता है, अधिक आयु आयु के किसी व्यक्ति के नेत्र का क्रिस्टलीय लेंस दुधिया हो जाता है तथा धुंधला हो जाता है, जिसके क्या जिसके कारण क्या होता है, नेत्र की दृष्टि में कमी हो जाती है, पूर्ण रूप से दृष्टि क्षय हो जाता है। यह व्यक्ति पीड़ित होगा, क्या जरा दूर दूरदृष्टि से होगा या निकट दृष्टि दोष से होगा या किससे होगा, मोतियाबिंद से होगा या दीर्घ दृष्टि दोष से होगा या इनमें से कोई नहीं होगा। बिल्कुल आपको जाना होगा मोतियाबिंद के साथ, यानी सी आपका ऑप्शन सही है, मोतियाबिंद, ठीक है। क्या होगा, मोतियाबिंद जब हो जाता है तो आंख का क्रिस्टल जो है वो दूधिया हो जाता है, उसमें और भी कई बातें हो जाती हैं, जो आपका क्रिस्टल है वो मतलब वो फैल जाता है, ठीक है, क्या होता है, फैलाव हो जाता है, वो आँख का आँख जो है पूरी तरीके से सफ़ेद हो जाता है, और, और उसके बाद क्या होता है, वो अपारदर्शक हो जाता है। अपारदर्शक का मतलब है कि आर पार मतलब वो दिखाई नहीं देता है कुछ भी बाहर मोतियाबिंद की स्थिति में, उसको आप शल्य चिकित्सा के द्वारा ठीक करवा सकते हैं। दृष्टि दोष के बारे में आप जानते ही हैं कि वो चार प्रकार का होता है। पहले आप जानते हैं निकट दृष्टि दोष। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए क्या होता है, आपको अवतल लेंस लगाना पड़ता है। दूर दृष्टि दोष होता है, इसमें क्या होता है, आपको उत्तल लेंस लगाना पड़ता है, उत्तल लेंस लगाते हैं। उसके बाद जरा दूरदर्शिता एक होता है, जरा दूरदर्शिता में क्या हो जाता है, आपको बाईफोकल लेंस लगाते हैं, बाईफोकल लेंस लगाते हैं। और अबिंदुकता हो जाता है, इसमें बेलनाकार लेंस लगाते हैं। और बिंदुकता की स्थिति में क्या होता है, बेलनाकार लेंस लगाते हैं, इसे भी आपको ध्यान रखना है। आंख से संबंधित एक ग्लूकोमा रोग भी हो जाता है, क्या हो जाता है, ग्लूकोमा रोग।
ग्लूकोमा रोग को आप कैसे करते हैं, इसको भी शल्य चिकित्सा के द्वारा ठीक किया जा सकता है। लेकिन ये कार किस कारण से होता है, जो अंत में उसके आँख में, आँख में क्या होता है, इंट्राक्यूलर होता है, एक इंट्राक्यूलर प्रेशर होता है, इंट्राक्यूलर प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ये हो जाता है। उसके बाद आप देखेंगे जो कंजक्टिवाइटिस होता है, एक कंजक्टिवाइटिस रोग हो जाता है आँख में, वो श्लेष्मा का लाल हो जाने की वजह से होता है। किसका, श्लेष्मा के लाल होने की वजह से हो जाता है। इसमें आँख से पानी आने लगता है, हमेशा पानी आने लगता है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, देखिए अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चार कहता है मानव स्वास्थ्य, मानव स्वास्थ्य के लिए ट्रांस वसा सामान्यतः हानिकारक समझा जाता है क्योंकि यह स्तर कम करता है। किस चीज़ का स्तर कम करता है? क्या आपको एचडीएल का स्तर कम करता है? जो एचडीएल का मतलब होता है हाई डेंसिटी, क्या होता है, लिप्रोटे, लिप्रोटेनिस, लिप्रोटिस होता है, ठीक है। क्या होता है, हाई डेंसिटी लिप्रोटिस होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे आप एचडीएल का। तो इसी को आपका, यही आपका आंसर हो जाएगा, इसी के स्तर को कम कर देता है, ठीक है। क्या होता है, इसी के स्तर को कम कर देता है, एचडीएल के स्तर को कम कर देता है। अब और भी चीज़ें इसमें जान लीजिएगा, एचडीएल का जो स्तर होता है वो आदर्श माना जाता है, जो आपको चालीस से साठ होता है, चालीस से साठ के बीच अगर है उसको आपको क्या माना जाता है, एम जी पर, पर आ, मतलब डीएल इसको माना जाता है, ठीक है। ये आपको क्या होता है, आ, मतलब डेंसिटी जो लेप्रोटिस होता है उसको, इसको समझेंगे। ये चालीस से साठ होता है तो इसको माना जाता है, क्या माना जाता है, आदर्श स्तर माना जाता है। और चालीस से कम होने पर हृदय रोग होने की संभावनाएं हो जाती है, हृदय रोग हो जाता है, हार्ट डिजीज हो जाता है। और साठ से ऊपर हो जाने के बाद भी हृदय जो है तो क्या होता है, जो हृदय होता है वह उत्तम रहता है साठ से अधिक होने पर, लेकिन चालीस से कम होने पर हृदय रोग हो जाता है। इसको आपको ध्यान रखना है। अब कहिएगा एक चीज़ और जान लीजिए, उम्र के हिसाब से अगर देखेंगे तो उन्नीस वर्ष या इससे कम होगा तो उसमें पैंतालीस एम जी प्रति डी एल देखा जाता है। और अगर देखेंगे बीस से अधिक आयु वर्ष के हैं तो वो आपको लगभग लगभग चालीस के आसपास आ जाता है, ठीक है। इस, इतने चीज़ों को आपको ध्यान रखना होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखेंगे, पांचवा नंबर क्या कहता है, कहता है एक व्यक्ति, एक व्यक्ति है जो क्या है, एक व्यक्ति जो फेनिल कीटोन्यूरिया रोग से प्रभावित है। अब देखिए यही, यही सब चीज़ें हैं जो आपको हर एक जगह नहीं मिलता है, इसलिए इसको बिल्कुल ध्यान रखना है। और ऐसे ऐसे प्रश्न ही आपको एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, ठीक है। तो ये जो है आपका फेनिल कीटो, फेनिल कीटोन्यूरिया रोग जो है यह किस चीज़ को प्रभावित करता है? यहाँ पर आपके पास वृक्क को फेल करता है, यकृत को, मानसिक जड़ता को, नपुंसकता को, या इनमें से कोई नहीं। तो आप किसके साथ जाएंगे? बिल्कुल मानसिक जड़ता के साथ आपको जाना होगा, ये आपका बिल्कुल सही जवाब है। तो मानसिक को यानी कि मानसिक स्थिति को मतलब क्या करता है, प्रभावित करता है फेनिल कीटोन्यूरिया रोग, ठीक है। इसको आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। यह क्या है, एक अनुवांशिक विकार है। ये क्या है, अनुवांशिक विकार है और ये फिनाइल एलिन की के बनने से हो जाता है। ये शरीर में जो है फिनाइल एलिनिन के बनने के कारण हो जाता है। किसके, फिनाइल एलिनिन होता है, एलिनिन, इसके बनने के वजह से क्या होता है, ये समस्याएं हो जाती है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। अब इस रोग के प्रमुख लक्षण क्या है, इसको भी जान लीजिए। जो आपका ये रोग है फेनिल क्या कीटोन्यूरिया, इस रोग का लक्षण क्या है, त्वचा पर चकता, जो त्वचा है शरीर का उस पर चकता, चक, मतलब चकती बन जाना, चकता बन जाना, ठीक है। उसके बाद देखिए शरीर का, शरीर जो है या सांस लेने में कठिनाई होना, त्वचा या मूत्र से अधिक दुर्गंध आना, ठीक है, गोरी त्वचा नीली पड़ जाना, ये सारे इसके जो है क्या है, ये लक्षण हैं, इसे भी आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, देखिए परितृप्ति क्या है, परितृप्ति एवं व्यास, परितृप्ति एवं प्यास नहीं है, ये व्यास होना चाहिए था, ठीक है। व्यास के केंद्र मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित में से किसे किस भाग में स्थित रहता है, तो परितृप्ति की बात करेंगे, प्यास, ये व्यास की बात करेंगे अगर, ठीक है, ये किस भाग में पाया जाता है, तो आप जाएंगे इसमें देखेंगे आपका ऑप्शन हो जाएगा हाइपोथैलेमस, यानी बी ऑप्शन हो जाएगा। कहाँ पाया जाता है, हाइपोथैलेमस में पाया जाता है। हाइपोथैलेमस का कार्य आप जानते ही हैं, ताप को नियंत्रित करना है। क्या है, ताप, ताप नियंत्रित करना है, इसे भी ध्यान रखेंगे। किसको, ताप नियंत्रित करने का कार्य करता है। भूख प्यास बनाए रखता है, भूख और प्यास बनाए रखता है, ठीक है। वसा, कार्बोहाइड्रेट, इस सब का क्या करता है, पचा, पाचन करने में जो होता है उपापचय की क्रियाएं होती है उसको नियमित रखता है। भावनाओं जो होते हैं, पिट्यूटरी ग्रंथि के बारे में जानते हैं, भावना को नियत करता है ये। और पिट्यूटरी ग्रंथि सबसे क्या होती है, छोटी ग्रंथि होती है और उसको मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। शरीर का संतुलन भी बनाने का कार्य क्या करता है, ये आपका हाइपोथैलेमस करता है। इन सभी बिंदुओं पर आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे। अगला देखिए सातवां नंबर कहता है चयनात्मक बिखराव किसके वजह से होता है। जो चयनात्मक बिखराव होता है क्या गैसों की वजह से होता है, धूलकण के कारण होता है, द्रवग्राही नाभिक की वजह से होता है, कोलाइड माध्यम से होता है, या उपयुक्त में से एक से अधिक या कोई नहीं होता है। क्या हो जाएगा, चयनात्मक बिखराव जो है इन सभी के वजह से होता है, ये उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, चाहे वो देखिए गैस हो, चाहे वो क्या हो गैस हो, चाहे वो धूल हो, चाहे वो द्रवग्राही नाभिक हो या कोलाइड हो, इन सब के वजह से होता है, ठीक है। इसे भी आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, ध्यान रखना है बिल्कुल, एक से अधिक आपका आंसर हो जाएगा इसमें। अब देखिए प्रकीर्णन के कारण क्या होता है, कोलाइडी का पथ का पथ जो है सो बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देता है, जिसको हम क्या कहते हैं, टिंडल प्रभाव कहते हैं। समुद्र का जो रंग नीला दिखाई देता है, आकाश का रंग नीला तथा सूर्योदय सूर्यास्त के समय में सूर्य का लाल दिखाई देना किसका वजह है, प्रकीर्णन के कारण होता है, प्रकीर्णन के कारण होता है। इन सब चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, इसे भी बिल्कुल ध्यान रखना है। अच्छा एक चीज़ और जान लीजिए, जो पायस होता है, सॉल होता है, इसमें क्या होता है, दूध जो होता है आपका वो क्या होता है, पायस होता है। दूध रक्त भी पायस हो जाता है। रक्त को आपको सोल में लिया जाता है, रक्त को, रक्त को किसमें लिया जाता है, सोल में लिया जाता है, सोल में, ठीक है, इसे भी ध्यान रखेंगे। तो ये सब चीज़ें है। पनीर जो है वो जेल है, पनीर क्या है वो जेल है, इसे, इसे भी ध्यान रखना है आपको। आगे बढ़ेंगे, देखिए आठ, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल जो है, कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? कच्चे माल के रूप में जो प्रयोग करने वाला है कौन सा है, तो ये आपका, आपका आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एल्यूमिनियम हो जाएगा। एल्यूमिनियम उद्योग जो है वो कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जा रहा है इसमें। अब देखिए इसमें आपको पता है बॉक्साइट का जो सूत्र होता है वो A L two O three होता है into two H two O हो जाता है, टू एच टू ओ हो जाता है, A L two O three होता है, ठीक है।
अब इसमें देखेंगे एल्युमिनियम जो है, जो प्रगलन की प्रक्रियाएँ होती है उसके द्वारा जो है इसका शोधन होता है, प्रगलन के द्वारा इसका शोधन होता है, प्रगलन के माध्यम से शोधन होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। इसके और भी अयस्क है, कोरंडम वगैरह है, एल्यूनाइट है, क्रायोलाइट है, ये भी क्या है इसके अयस्क ही है, इसे भी ध्यान रखेंगे, एल्युमिनियम के अयस्क हैं। आगे देखिए, जब कोई वस्तु, जब कोई वस्तु क्या होती है ऊपर से गिराई जाती है तो उसके भार में क्या होता है। जब भी कोई वस्तु को ऊपर से गिराएंगे, स्वतंत्र रूप से अगर गिरेगा तो उसके भार अपरिवर्तित रहेंगे। क्या हो जाएंगे? भार अपरिवर्तित रहेंगे। स्वतंत्र रूप से यदि ऊपर से गिराए गिराए जाएंगे तो भार अपरिवर्तित रहेंगे, ठीक है। अगर आप इसी में अगर आ जाएंगे, लिफ्ट की बात करेंगे तो ऊपर से नीचे गिरेंगे तो वहाँ पर भार में आभासी कमी आ जाती है, ठीक है, ठीक है, क्लियर है कि नहीं क्लियर है? बिल्कुल यहाँ ध्यान रखेंगे। भार जो होता है, जैसे मान लीजिए W बराबर क्या होता है, mg होता है, फार्मूला आपको पता है, द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण होता है, तो ये होता है, फार्मूला भी होता है, इसको ये भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? द्रव्यमान किसी भी किसी वस्तु में जो है क्या है, उपस्थित पदार्थ की मात्राएं होती है द्रव्यमान, लेकिन भार जो है ये उससे अलग है। भार क्या है, एक प्रकार का बल है जिसे किसी वस्तु को पृथ्वी के पृथ्वी अपने केंद्र की ओर खींचती रहती है, पृथ्वी अपने केंद्र की ओर क्या करती है, खींचती रहती है, तो ये हो जाएगा आपका भार। अब देखिए विषाक्त मस्टर्ड गैस कौन सा होती है, आपके सामने में दिया हुआ गैस है, द्रव है, ठोस है, प्लाज्मा है, उपरोक्त में से कोई नहीं है, उपरोक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। तो विषाक्त जो मस्टर्ड गैस होता है वो द्रव के रूप में रहता है। किसके रूप में रहता है सर? द्रव के रूप में रहता है, याद रखिएगा। विषाक्त मस्टर्ड गैस किसके रूप में रहता है? तो द्रव के रूप में रहता है। अगर इसका रासायनिक सूत्र की अगर बात करेंगे तो वो होता है सी फोर एच एट, ठीक है, सी एल टू और एस होता है। ये क्या होता है सर? ये होता है आपका विषाक्त मस्टर्ड गैस का सूत्र होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। अब देखिए ये क्या होता है, कमरे के ताप पर पूरी तरीके से द्रव अवस्था में पाया जाता है। इसमें सरसों का तेल के क्या होता है, सरसों के तेल के जैसा गंध होता है, सरसों के तेल के जैसा, सरसों तेल के जैसा इसका क्या होता है, गंध होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। गैस का आयतन और आकृति क्या होती है, दोनों के दोनों जो होता है क्या होता है, अनिश्चित होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। ठोस के आकृति और आयतन दोनों निश्चित होते हैं, गैस के अनिश्चित होते हैं, ठीक है। इन सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। आगे बढ़ेंगे, देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है। वीडियो को लाइक कर दीजिए आप लोग, लाइक नहीं किए तो लाइक करिए, शेयर करना नहीं भूलिएगा, बिल्कुल शेयर करिए सर, बिल्कुल शेयर करिए एकदम से। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। यदि एक पिता का रक्त ए है, पिता का रक्त क्या है, ए है, रक्त ग्रुप जो ब्लड ग्रुप होता है, और माता का रक्त जो है सो ओ है, तो बताइए कि उसके पुत्र को निम्नलिखित में से कौन सा होगा। अब आइए देखिए यहाँ पर अगर बात करेंगे ए है पिता का और ओ है, ए और ओ की बात हो रही है। जब ए और ओ होगा ना तो उस स्थिति में दो स्थितियाँ पैदा होती है। कौन सी? अगर पिता ए है और माता ओ है तो उस स्थिति में या तो ओ होगा बच्चा का और नहीं तो ए होगा, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे, या तो ए होगा नहीं तो ओ होगा, दो ही स्थितियाँ होती है। यानी आप किसके साथ जाएंगे तो आपको जाना पड़ेगा सी ऑप्शन के साथ, यानी हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ ओ, ठीक है। या तो ए, ए होना चाहिए, ओ होना चाहिए, बाकी अगर नहीं है तो सिर्फ ओ ऑप्शन है तो आपको इसके साथ बिल्कुल जाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ ध्यान रखना, ये हो जाएगा आपका आंसर, सी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए एक एक करके आपको क्लियर करा देते हैं। यदि पिता भी ओ रहे, माता भी ओ रहे तो बच्चा ओ होगा। ये फादर हम बता रहे हैं, ये मदर हम बता रहे हैं और ये चाइल्ड बता रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, चाइल्ड बता रहे हैं, ध्यान रखिएगा।
अगर पिता ए है और माता भी ए है, दोनों ए है, तो बच्चा ओ होगा या ए होगा, इसे भी ध्यान रखेंगे। अगर पिता बी है, माता भी बी है, तो उस स्थिति में बच्चा ओ होगा या बी हो जाएगा। अब पिता ए है और माता ओ है तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा, या तो ओ होगा या नहीं तो ए होगा। अगर माता ओ है पिता ए है तो उस स्थिति में भी क्या हो जाएगा, या तो ओ होगा या ए होगा। इन सब चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ए बी ए बी की अगर बात करेंगे, ए बी रहेगा तो ए, अगर ए बी अगर रहेगा, मान लीजिए पिता का ए बी और माता का ए है, तो इस स्थिति में क्या हो जाएगा, तो ए या तो ए होगा, नहीं तो बी होगा, नहीं तो ए बी हो जाएगा। इन सब में से कोई हो सकते हैं। तो इन सभी बिंदुओं पर आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। ये सारे एकदम बिंदु बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं क्या कहता है। देखिए कहता है एक टेस्ट ट्यूब में अमोनियम क्लोराइड के साथ सोडियम हाइड्रोक्लोराइड को गर्म करने पर, अमोनियम क्लोराइड मतलब हो गया आपका N H four C L कहिए, और सोडियम हाइड्रो सोडियम क्या है, सोडियम हाइड्रोक्लोराइड लिखा हुआ है, सोडियम हाइड्रोक्साइड होना चाहिए था यहाँ पर, इसको भी ध्यान दीजिएगा। सोडियम ये हाइड्रोक्लोराइड नहीं, हाइड्रोक्साइड कर लीजिएगा। क्या कर लीजिएगा, हाइड्रोक्साइड, ऑक्साइड कर लीजिएगा, ठीक है। इसको एक हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म होगा, मतलब एन ए ओ एच से गर्म होगा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। जब गर्म होगा तो क्या बनेगा सर, तो यहाँ तो सबसे पहले जान लीजिए कि अमोनिया बनेगा, और उसके बाद क्या बनेगा, सोडियम क्लोराइड बनेगा, एन ए सी एल बनेगा, उसके बाद जल बनेगा। तो ये तीन चीज़ें बनेंगे इसके इसके मिलान से, ठीक है। ये समीकरण आपका हो जाएगा। तो आप इसमें क्या कहते हैं, क्या कहना चाहिए, किसका उदाहरण है, तो ये खुला तंत्र का उदाहरण हो जाएगा। बंद तंत्र की बात नहीं हो रही है, खुला तंत्र का, ठीक है। रिएक्शन होगा यानी खुला तंत्र का उदाहरण। क्लियर है, समझ गए होंगे। अमोनियम क्लोराइड का व्यावसायिक नाम क्या होता है, N H four C L जो आपका लिखे गया, लिखा गया है, इसका व्यावसायिक नाम नौसादर होता है। नौसादर क्या है, एक अकार्बनिक है, इसमें कार्बन कहीं नहीं है तो अकार्बनिक यौगिक है एक प्रकार का, ठीक है, इसे भी ध्यान रखेंगे। और सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र तो आपने जान ही लिया, एन ए ओ एच होता है। एन ए ओ एच क्या होता है, जिसको कास्टिक सोडा भी कहते हैं। के ओ एच होता है, पोटासियम हाइड्रोक्साइड होता है, के ओ एच, इसको ये क्या है, कास्टिक पोटास के नाम से जाना जाता है। अब देखिए यहाँ और भी कुछ सूत्र जान लीजिए, जो N A N A H C O three होता है उसको हम क्या कहते हैं, बैंकिंग पाउडर कहते हैं, बैंकिंग सोडा कहते हैं, और इसको कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं, खाने वाला सोडा भी कहते हैं। और N A two C O three into ten H two O जो होता है, N A two C O three into ten H two O होता है, टेन एच टू ओ, इसको हम क्या कहते हैं सर, इसको कहते हैं वॉशिंग सोडा कहते हैं, धोने वाला सोडा कहते हैं। इन सब चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना है। एम जी ओ एच का हॉल ट्वाइस हो जाता है, एम जी ओ एच का हॉल ट्वाइस हो जाता है, इसको क्या कहते हैं सर, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में भी जान जाइए, वो काहे छूटेगा, तो C A S O four आपको सिलेबस में भी दिया हुआ है एकदम से, into half H two O जो होता है, ये सूत्र होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, इसे भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। निम्न में से स्वच्छतम ऊर्जा का स्रोत क्या है, स्वच्छतम ऊर्जा का स्रोत कौन सा है। अब यहाँ देखिए चार पांच ऑप्शन, चार ऑप्शंस दिए गए हैं, सबसे स्वच्छ कौन सा होगा सर, बिल्कुल समझ लीजिए। यहाँ पर आपको सौर ऊर्जा भी है आ सकता है, पवन ऊर्जा भी आ सकता है, इन्हें यानी उपरोक्त में से सभी हो जाएगा, एक से अधिक होना होना, ये तो क्लियर ही क्लियर है, ठीक है। पवन ऊर्जा और सौर ऊर्जा जो है, बिल्कुल सौर ऊर्जा एकदम सूर्य से आने वाली ऊर्जा, पवन ऊर्जा जो हवा के माध्यम से आने वाली, ये दोनों के दोनों एकदम बिल्कुल जो है सो स्वच्छतम ऊर्जा है, इसे ध्यान रखेंगे।
पवन ऊर्जा के क्षेत्र में 1986 की बात करेंगे, 86 में कदम उठाया गया था, ठीक है। ये बिल्कुल क्या है, कार्बन उत्सर्जन के साथ साथ एकदम एकदम क्या करता है, शून्य कार्बन उत्सर्जन करता है, बिल्कुल कार, एकदम कार्बन उत्सर्जन नहीं करता है। एक नंबर में तो सी कार्बन उत्सर्जन नहीं करता है, और साथ ही साथ क्या करता है ये, ये ऐसे स्रोत है जो एकदम स्वच्छ भी रहता है, ठीक है, इसे भी ध्यान रखिएगा। वायु की गति की अगर बात कर लेते हैं आप लोग, तो जो वायु की गति 12 से 14 किलोमीटर प्रति घंटा यदि रहती है तो ऐसी वायु में मतलब गत के गतिज ऊर्जा तथा विद्युत ऊर्जा जो होता है उसके उससे उत्पादन किया जा सकता है। गतिज ऊर्जा के साथ विद्युत ऊर्जा 12 से 14 किलोमीटर का अगर हवा रहता है तो तेज रहेगा तो, ठीक है, इसे भी ध्यान रखेंगे। इन सब चीज़ों को बिल्कुल नहीं भूलना है, ठीक है, भूलेंगे नहीं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा। नर मच्छर अपना भोजन कहाँ से ग्रहण करता है? देखिए नर मच्छर की बात हो रही है, नर मच्छर जो है पेड़ पौधे का रस चूसते हैं। क्या करते हैं? पेड़ पौधे का रस चूसते हैं, रस, यानी आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी हो, हो जाएगा। मच्छर एक लिंगी जंतु होता है, यानी क्या होता है? नर और मादा मच्छर का शरीर अलग अलग होता है, याद रखिएगा, नर अलग मादा अलग, नर और मादा अलग अलग होता है, ठीक है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। सिर्फ मादा मच्छर ही मनुष्य या अन्य जंतुओं को क्या करता है? जंतुओं से रस चूसता है, ठीक है, इसे भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या देखिए बार बार कॉल आते रहता है ना, देख लीजिए। अब देखिए मादा एनोफिलीज जब मच्छर काट लेता है तो वहाँ पर क्या होता है, मादा मादा एनोफिलीज मच्छर काटने से क्या होता है, मलेरिया आपको हो जाता है। प्लोडियम जो प्लाज्मोडियम नामक परजीवी है वो रक्त में पहुंच जाता है और मलेरिया को एकदम बिल्कुल फैला देता है। मलेरिया का स्तर होता है जिसमें आपको जार लगेगा, कभी कभी शरीर में जलन होगा, गर्मी महसूस होगा, बुखार तुरंत लगेगा और तुरंत जो है सो पसीना निकलने लगेगा, इन सब ये सब चीज़ें होती है, ठीक है। इससे बचने के लिए जो होता है सिनकोना, मलेरिया से बचने के लिए सिनकोना वृक्ष का छाल होता है जो कि कहाँ मिलता है, सिनकोना वृक्ष का छाल होता है, उसका नाम होता है क्विन कुनैन। क्या होता है? कुनैन होता है। इसे भी ध्यान रखेंगे। ये सारी बातें आपको बिल्कुल ध्यान रखने वाली है, ठीक है। आजकल क्या होता है, इसका क्विनाइन का उपयोग किया जाता है रासायनिक रूप से। आइए बात करते हैं, देखिए विटामिन के की विशिष्ट भूमिका किसके संश्लेषण में होता है। विटामिन के की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? विटामिन के की। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर प्रतिरक्षी है, प्रोनोम्बिन है, यहाँ देखिए प्रोनोथ्रोम्बिन होता है। क्या होता है? प्रोनो प्रोम प्रोनोथ्रोम्बिन, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे, थ्रो थ्रोम्बिन होता है, तो प्रोनोथ्रोम्बिन होता है, इसे आपको ऐसे लिख सकते हैं, प्रो प्रोन्थ्रोम्बिन ऐसे, ठीक है, ऐसे लिख दीजिए, ठीक है, या हर्षिकर करके लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ऐसे होता है, प्रोनोथ्रोम्बिन होता है। तो ये आपको देखिए, ये ये आपका आंसर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। अब जैसे ये हुआ क्या, विटामिन के जब ये कमेगा तो रक्त थक्का नहीं बनेगा, और रक्त थक्का नहीं बनेगा, जब रक्त का थक्का नहीं होगा तो जब कटेगा उटेगा तो काफ़ी दिक्कतें हो जाएगी। विटामिन के का रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन, ये तो जानते हैं आप लोग, फिलोक्विनोन होता है, फिलोक्विनोन होता है, याद रखिएगा, ठीक है। यह यकृत में ये, ये कहाँ पर संश्लेषित होता है? तो यकृत में होता है, लीवर में, लीवर के लीवर में होता है, ठीक है, इसे भी ध्यान रखिएगा, एकदम महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न एकदम पूछे जाते हैं। इसमें आपको क्या क्या, कहाँ कहाँ से किन किन चीज़ों को खाएंगे, तो आप अंडा खाइए, अंडा का जर्दी जो होता है वो खाइए, हरा पत्ती खाइए, हरा पत्ती वाला सब्जी खाइए, टमाटर खाइए, पनीर खाइए, इन सब चीज़ों को खाइए, एकदम ठीक, एकदम ये मेंटेन में रहेगा।
आगे देखिए, ओजोन परत जिन शक्तिशाली विकिरणों को सोख कर जीव मंडल को सुरक्षा प्रदान करती है। क्या देखिए, गामा किरणें हैं क्या <clears throat> या यूवी किरणें हैं, कौन सा है बताएंगे आप लोग, कौन सा किरण होगा? बिल्कुल देखिए यूवी होगा। यूवी का मतलब है यू और भी, अल्ट्रा वायलेट रे, जिसको हम हिंदी में कहते हैं पराबैंगनी किरण। क्या कहते हैं? पराबैंगनी किरण। पराबैंगनी किरण जो है ये ओजोन से आने वाली हानिकारक किरणों को क्या करता है? रोकने का कार्य करता है। पराबैंगनी किरणों को ये सॉरी सूर्य से आने वाली को रोकता है कौन? ओजोन रोकने का कार्य करता है। ओजोन सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकता है। सो ये जो है पराबैंगनी किरणें, ये शरीर में क्या होता है? त्वचा कैंसर उत्पन्न करती है, कई तरह के कैंसर उत्पन्न करती है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। ओजोन परत जो है समताप मंडल के निचले भाग में लगभग पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर के बीच है। कितने? पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर के बीच है, ठीक है। यहाँ ध्यान रखेंगे, नीचे क्षोभ मंडल होता है, उसके बाद क्या होता है? <clears throat> ऊपर बहिर्मंडल होता है, उसके बाद समताप मंडल होता है, बीच में क्या आ जाता है आपका? ओजोन मंडल आ जाता है। ये भी ध्यान रखेंगे, ओजोन है, ठीक है। इसमें त्वचा कैंसर होता है, तो कई तरह के कैंसर होते हैं, इसे भी ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। बिहार में चूना पत्थर और पायराइट की बात हो रही है, सबसे शक्तिशाली भंडार कहाँ पर है? बिहार की बात हो और चूना पत्थर के साथ साथ किसकी बात हो रही है? चूना पत्थर के साथ साथ आपका बात हो रहा है पायराइट के विशाल भंडार का। तो पायराइट का विशाल भंडार कहाँ पर है? तो ये आपका सी आंसर हो जाएगा रोहतास में। कहाँ पर है? सी आंसर हो जाएगा रोहतास में है इसका, ठीक है। अब देखिए यहाँ और भी चीज़ें जान लीजिए। रोहतास में चूना पत्थर का जो भंडार है वो लगभग दो सौ दस दशमलव पचासी मिलियन टन मापा जाता है, ये नापा जाता है। रोहतास जिले में उपलब्ध चूना पत्थर जो है वो बिल्कुल सीमेंट बनाने का कार्य आते हैं, सीमेंट बनाने का सीमेंट उद्योग वहाँ पर बिल्कुल होगा, ठीक है। कई उद्योग लगे हुए हैं, ठीक है। रोहतास जिले में चूना पत्थर का मुख्य रूप से क्या होता है, ये सोन घाटी से पश्चिम कैमूर की पहाड़ी दो जगहों से निकालता है। सोन घाटी और सोन घाटी और पश्चिम की जो पहाड़ियाँ हैं, कैमूर की पहाड़ियाँ, वहाँ से निकाली जाती है। बिहार में पायराइट का उत्पादन जो है भारत में प्रथम स्थान रखता है। पायराइट से, पायराइट से क्या करता है, पायराइट के उत्पादन में बिहार प्रथम स्थान रखता है देश में। इन सब चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला मेगा फूड पार्क, देखिए मेगा फूड पार्क की बात हो रही है। मेगा फूड पार्क जो बनाया गया है वो सबसे पहले अभी बिहार में मुजफ्फरपुर में बनाया गया है, ठीक है। इसको सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा भी मंजूरी मिल चुकी है। तो आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न देखेंगे। भूतापीय ऊर्जा का अधिकतम उपयोग कहाँ होता है? देखिए भूतापीय ऊर्जा की अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका जो अधिकतम उपयोग होता है वो आइसलैंड में होता है, यानी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा, आइसलैंड हो जाता है, ठीक है। अब आगे देखिए, इसमें भूतापीय ऊर्जा जो होता है वो पृथ्वी में संग्रहित ताप से निकाला जाता है, ठीक है। पृथ्वी से, पृथ्वी के मतलब में संग्रहित ताप से निकाला जाता है भूतापीय ऊर्जा। आइसलैंड में अगर देखेंगे तो 90 प्रतिशत घरों में भूतापीय जो है जल का प्रयोग किया जाता है, उसी से ऊर्जा प्राप्त किया जाता है। आइसलैंड जो है शीत ऋतु में सड़क के किनारों की पटरियों के कार उसमें कार पार्किंग आदि स्थलों को भी बर्फ से मुक्त कराने में बिल्कुल मदद करता है, इसे भी आप ध्यान रखेंगे। जहाँ ज़्यादा बर्फीला क्षेत्र है वहाँ पर इसका जो है सो प्रयोग किया जा रहा है, ठीक है। बर्फ उर्फ को हटाने में, गलाने में, उन सब जगहों पर भी इसका उपयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर देखेंगे। गुणसूत्रों की आकृति, आकृति विज्ञान जो है उसमें जो है सो क्या क्या है, कहता है अध्ययन किससे किया जाता है, इसका अच्छी तरीके से अध्ययन किससे किया जाता है, तो ये किसके साथ किया जाता है, क्या पूर्वावस्था में या अंतरावस्था में, मध्यावस्था में, जाइगोटीन में, उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको बिल्कुल सी ऑप्शन हो जाएगा, मध्यावस्था, जिसको किशोरावस्था के रूप में हम लेंगे तो वो आपका सही आंसर हो जाएगा। कोशिका चक्र जो है क्या होता है, ये मध्यावस्था में ही आकृति विज्ञान जो है अच्छी तरीके से इसका अध्ययन किया जाता है। अब यहाँ देखिएगा, पता है मनुष्य में गुणसूत्र क्या होता है, तेईस जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं, बाईस जोड़े समान होते हैं, बाईस जोड़े, इसलिए इसको ऑटोसम कहा जाता है। ये हमेशा जोड़ा में होता है, ऑटोसम कहा जाता है। और तेईसवां जोड़ा जो होता है वो क्या होता है, लिंग क्रोमोसोम होता है। डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं, ये भी आपको पता होता है। डीएनए के क्रियात्मक खंड को क्या कहते हैं, क्रियात्मक खंड को जीन कहते हैं, इसे भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बारे में कौन बताया, सबसे पहले वाल्डेयर के द्वारा बताया गया था गुणसूत्र के बारे में, वाल्डेयर के बारे में बताया गया था, वाल्डेयर ने बताया था गुणसूत्र के बारे में, ठीक है। इन सब बातों को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं इक्कीस नंबर क्या कहता है, देखिए <clears throat> जर, जर आवरण कहता है, जर क्या कहता है, जर आवरण किससे प्राप्त होता है, यानी जर आवरण जो है ये किससे प्राप्त होता है ये कह रहा है। अब देखिए यहाँ पर जर आवरण बिल्कुल ध्यान रखिएगा, जो कैलोस्ट्रोजन होता है उसी से प्राप्त होता है, यानी आपका ऑप्शन ए जो है यानी कैलोस्ट्रोजन उससे प्राप्त होता है, ठीक है, इसे आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। हिस्टोन सिद्धांत का के अनुसार जो होता है, जो डर्मेटोजोन है यहाँ पर दिया हुआ डर्मेटोजोन जो है वो कोशिका के सबसे बाहरी परत में पाया जाता है, ठीक है, सबसे बाहरी परत में पाया जाता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। तो आपको जो आवरण होता है उसमें क्या होता है, कैलोस्ट्रोजन पाया जाता है, इस चीज़ को आपको बिल्कुल ध्यान रखिएगा। बहुत ज़्यादा इसको डीपली नहीं जाना है, इसे बिल्कुल आपको सिर्फ ध्यान रखना है। आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। डेंगू बुखार की जब हम बात करते हैं तो उसमें क्या है, वायरस है, बैक्टीरिया है, फंगी है, प्रायेजा, प्रायेजाजा, प्रायेजाजा लिखा गया है, प्रोटोजोआ होना चाहिए था, क्या होना चाहिए था, प्रोटोजोआ होना चाहिए था। इसे हमको लगता है सुधार करना पड़ेगा, टाइपिंग में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, ठीक है, ध्यान देंगे इस पर आप लोग। क्या हो जाएगा आपका इसमें प्रोटोजोआ, ये सही होगा, इसको, इसको देख लीजिए, सुधार कर लेना है। ये क्या हो जाएगा आपका प्रोटोजोआ हो जाएगा, प्रोटोजोआ, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। अब डेंगू बुखार जब भी होता है तो ये वायरस से होता है, किससे होता है, आपका ए ऑप्शन इधर दिया हुआ देख लीजिए, वायरस से होता है, ठीक है, वायरस से होता है डेंगू बुखार। डेंगू बुखार साफ जल में होता है, कहाँ होता है, इसके मच्छर साफ जल में पनपते हैं, इसे ध्यान रखिएगा। डेंगू से हड्डी तोड़ बुखार आता है, किसको क्या कहा जाता है, हड्डी तोड़ बुखार, हड्डी तोड़ बुखार बहुत खतरनाक बुखार आ जाता है, ठीक है। वायरस से होने वाले और भी रोग बहुत सारे हैं, जैसे कौन कौन से बुखार हो जाते हैं, इन्फ्लुएंजा है, एड्स है, आपका वायरस से ही होता है, ए I D S AIDS होता है, चिकन पॉक्स वायरस से ही होता है, किससे होता है, चिकन पॉक्स वायरस से ही होता है, स्मॉल पॉक्स वायरस से होता है, स्वाइन फ्लू जो होता है वो वायरस से होता है, ये सब क्या होते हैं, वायरस से होते हैं। ये सिंगल जो है आर एन ए वायरस के कारण जो है होता है। कौन सा डेंगू क्या होता है, सिंगल आरएनए वायरस की वजह से होता है, सिंगल आरएनए आरएनए का मतलब होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। डेंगू में क्या होता है, प्लेटलेट प्लेटलेट्स की घंटी मतलब संख्या है एकदम तेजी से गिर जाता है, बहुत कम हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न को देखेंगे। देखिए निम्नलिखित में से कौन <clears throat> कौन सही नहीं है कहता है। <clears throat> आपके पास चार ऑप्शन, पांच ऑप्शन दिए गए, कौन सही नहीं है ये पूछा पूछा जा रहा है, तो कौन सही नहीं है, तो यहाँ पर आप देखेंगे जो सामान्य रूप से जीन जो है डीएनए के अणु का बना होता है। चलिए ये बिल्कुल सही बातें हैं, ठीक है, सही बातें हैं आपका। आपका प्रोटो प्रो जो प्रो प्रोकैरियोटिक कोशिका, प्रोकैरियोटिक है, प्रोकैरियोटिक कोशिका का साइज जो है 10 एम एम से 20 एम एम होता है, ये जो है सो सही नहीं है। अब आइए देखिए प्रोकैरियोटिक कोशिका में जो है न्यूक्लियस जो है का आकार बहुत छोटा होता है, एक में होता ही नहीं, प्रोकैरियोटिक में होता ही नहीं, अनुपस्थित रहता है। वनस्पति कोशिका में क्या होता है, प्लेस्टिड उपस्थित रहते हैं, ये भी सही है। आपका दो सही है, ए और डी सही है, यानी आपको किसके साथ जाना होगा, ऑप्शन नंबर ई के साथ जाना होगा, आपका ऑप्शन नंबर ई सही होगा। क्लियर है कि नहीं, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, इतना आपको बिल्कुल ध्यान रखने हैं, ठीक है। प्रोकैरियोटिक कोशिका क्या होता है, प्रोकैरियोटिक में न्यूक्लियस होता ही नहीं है, यूकैरियोटिक में न्यूक्लियस होता है, ठीक है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखने हैं। आगे बढ़ें, अगले प्रश्न को देखें। चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा फिर सही नहीं है, चौबीस नंबर में आपके पास जो है सो फिर पांच ऑप्शंस दिए गए हैं, कौन सा हो जाएगा आपका देख लीजिए। इसमें जो है अगर बात करेंगे सही नहीं है तो कौन कौन से सही नहीं है, तो नहीं है कौन सही, देखिए ध्वनि की चाल जो है वायु की आर्द्रता बढ़ने से बढ़ती है, ध्वनि की चाल आर्द्रता बढ़ने से बढ़ती है, ये बात जो है सो बिल्कुल सत्य है। वायु में ध्वनि की चाल जो है कहता है ध्वनि की ध्वनि की चाल वायु की आर्द्रता बढ़ने से घटती है, ये बिल्कुल क्या हो जाएंगे आपके असत्य हो जाएंगे। अब देखिए वायु में ध्वनि की चाल जो है वायु की आर्द्रता से अप्रभावित रहता है, ये भी बिल्कुल सही बातें हैं। वायु में ध्वनि की चाल क्या होता है, आर्द्रता से अप्रभावित रहता है, ये बिल्कुल गलत बात हो जाएगा। एक बार यहाँ बढ़ने की बात हो गई तो अप्रभावित कैसे रहेगा। जल में ध्वनि की चाल अधिक होता है वायु में ध्वनि की चाल से। अब क्या करेंगे यहाँ पर देखिएगा तो आपका कुल मिलाकर देखेंगे ये भी सही है, तो दो ऑप्शन सही है, दो ऑप्शन गलत है, इनमें से कोई नहीं, एक से अधिक में जाना होगा आपको, यानी ई आपका सही आंसर हो जाएगा। अब आप देखेंगे सबसे ज़्यादा जो ध्वनि की चाल तेज होती है वो ठोस में होती है, ठोस के बाद किस में होती है, वो द्रव में होती है, द्रव से सबसे कम किस में होता है, तो गैस में होता है। निर्वात में ध्वनि गमन नहीं करता, सभी लोग जानते हैं। ध्वनि की चाल क्या होती है, निर्वात में गमन नहीं करती है। सबसे ज़्यादा क्या होता है, स्टील में होता है, लगभग तिरपन सौ इक्यावन सौ समथिंग कुछ होता है, ठीक है, इसे भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, इन सब चीज़ों को ध्यान रखना है। यानी आपका बी और सी ऑप्शन सही था यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता है महिला सेक्स हार्मोन निम्न में से कौन सा है। प्रश्न पूछा जाता है एकदम, देखिए एकदम कई एग्जाम में आप देखे होइएगा, महिला सेक्स हार्मोन कौन सा है, क्या एस्ट्रोजन है, एंड्रोजन है, इंसुलिन है या ऑक्सीटोसिन है, या इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक है। देखिए महिला की अगर बात करेंगे लैंगिक हार्मोन की तो दो तरह से होते हैं, एक तो आपका एस्ट्रोजन हो जाता है, कौन सा एस्ट्रोजन हो जाता है, और दूसरा जो है सब प्रोजेस्ट्रॉन होता है, क्या होता है, प्रोजेस्ट्रॉन हो जाता है, इसे भी आपको ध्यान रखना है। दो हो जाते हैं, ठीक है, एक प्रथम रूप, एक, एक कहेंगे प्राथमिक और दूसरा कह सकते हैं द्वितीय कह सकते हैं। तो सेक्स हार्मोन में यहाँ पर एस्ट्रोजन हो जाएगा, ए आपका ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एस्ट्रोजन सिर्फ एक ही है, क्योंकि प्रोजेस्टेरोन है नहीं, अगर ये भी अगर इसमें रहता तो एक से अधिक आपको ई पर आना पड़ता, ठीक है। इन सब चीज़ों को ध्यान रखेंगे। और पुरुष में क्या होता है, देखिए पुरुष में अगर बात करेंगे तो पुरुष में जो लैंगिक हार्मोन होता है वो टेस्टोस्टेरोन होता है। क्या होता है? टेस्टोस्टेरोन होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। टेस्टोस्टेरोन होता है, इसे भी ध्यान रखेंगे। ऑक्सीटोसिन जो है वो उसका क्या कार्य है? ऑक्सीटोसिन आपको हार्मोन ऐसा है जो गर्भाशय जो होता है उसके संकुचन, संकुचन करना या उसको आपको देखते हुए जानवरों में दूध निकालने के लिए भी उसमें उसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। स्तनों में, स्तन ग्रंथियों में दूध स्रावित करने के लिए इसको प्रेरित किया जाता है, ठीक है। इसे भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर है कि नहीं? चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोगों ने वीडियो देखा इतना मतलब पूरा समय दे करके बहुत बहुत धन्यवाद। थोड़ा सा शेयर करिएगा सर, शेयर करना नहीं भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।